आमादमी पार्टी की प्रदेश अध्यक्ष और सिंग्रॉली महापौर रानी अगर्वाल शुक्रवार को टाउन हॉल में पार्टी द्वारा आयुजित कारकर्ता समवाद कारकर में शिर्कत करने पहुँची कारकर में शामिल होने से पहले महापौर रानिय अगरवाल सरकेट हाउस में पत्तरकारों से रूबर हुई प्रेस कॉन्फरेंस में आप प्रदेश अध्यक्ष रानिय अगरवाल ने भाजपा और कॉंग्रेस पर जम करने शान असा था साथ ही आपकी चुनावी रंडीती के बारे में भी चर्चा की उन्होंने बताए कि इस बार होने वाले विधानसव चुनाव में आमादमी पार्टी सभी 230 सीटों पर चुनाव लड़ेगी इसके लिए कारकरताओं का जोड़ने का काम आमादमी पार्टी कर रही है आगामी समय में दिल्ली के मुखमंतरी केजरिवाल का प्रदेश के अलगल इलाकों में दोरा होगा प्रदेश अदिक्ष रानिय अगरवाल ने कहा कि 75 सालों से देश में कॉंग्रेस और भाज पर आज करती आ रही है देश आज उस स्थान पर नहीं पहुंच सका जहां उसे होना चाहिए जनता के पास इन दो पार्टियों के अलावा विकल्प नहीं था लेकिन आज देश की जनता आम आदमी पार्टी को विकल्प के दोर पर देख रही है जनता जानती है कि दिली में केजरी वाल जी ने जो जनता के मूलभू सुधाएं होती है सबसे पहले जनता को चाहिए कि अच्छे स्कून हो अच्छे हास्कीटल हो और युवाउं के लिए रोजगार हो बिजली पानी इन मुद्दों को लेकर आम आदमी पार्टी ने महाँ पर वो काम किया है लेकिन आज भी मद्ध परदेश में वो काम नहीं हुए तो जनता जागरूख हो चुकी है, समद्ध चुकी है कि यहाँ पर मद्ध परदेश में कितना भ्रष्टा चार फैला हुआ है आज तको काम नहीं हुए जो मूल भूस से उधाएं होती है तो इस परकार जनता बोड देगी क्योंकि पिछले कारिकाल में आपने देखा कि उन्होंने कांग्रेस में देखा लेकिन खरीद प्रोस का इस परकार काम चलता है कि कांग्रेस में बोड देएंगे तो बिजेपी में जाएगा और बिजेपी में बोड देएंगे तो कांग्रेस में जाएगा तो जनता जागरूप हो चुकी है, समझ चुकी है, तो इस बार जनता पूरे मूड में है, परवर्तन में, बदलाओं में और एक मोका केजरीवाल जी को देखे